Hello my dear children and welcome to Mint Talk India. आप सभी को क्लास टू में आने की बहुत सारी बधाइयाँ। इस साल हम बहुत ही और नई नई चीज़ें सीखेंगे और बहुत मज़े करेंगे। तो आपके NCERT class 2 math magic का चैप्टर नंबर 1 है What is long What is round. Long मतलब लंबी चीज़ और राउंड मतलब गोल गोल चीज़, जैसे आपके इस फोटो में भी दी हुई है। जब आप क्रिकेट खेलते हो तो इस तरीके से लंबी चीज़ के साथ खेलते हो, लॉन्ग थिंग। और जब आपके पापा आपको पैसे देते हैं टॉफ़ी खरीदने के लिए तो पैसे गोल गोल होता है, राउंड होता है। तो चलिए आज क्लास का सबसे पहला दिन है और आज हम खेल ज़्यादा करेंगे। We will play a guessing game. हम एक ऐसा खेल खेलेंगे जिसमें मैं आपको कुछ बातें बताऊंगी और आप उसे गेस करना है कि वो क्या है। ठीक वैसा ही गेम जैसे कि मीकू अंकल यहाँ पे खेल रहे हैं। Children love uncle Meeku. He plays with them every day. Today he has kept different things in his bag. The game is guess its name. तो इस बच्चे ने मीकू अंकल की आंखों में एक येलो कलर की पट्टी बांधी। मीकू अंकल अपने हाथ को अपने बैग में डालेंगे। अपने हैंड्स को बैग में डालने के बाद वो एक एक सामान टच करेंगे, उसे छुएंगे, उसे फील करेंगे कि वो छूने में कैसा लगता है, उसके बारे में बताएंगे और बच्चों को गेस करना है कि वो सामान क्या हो सकता है। अब सबसे पहली वाली चीज़ की बारी। मीकू अंकल ने बैग के अंदर अपना हाथ डाला और सबसे पहले उनके हाथ में जो चीज़ आई वो कैसी थी? Pointed at one end. One end मतलब एक और से, एक तरफ से ये जो चीज़ था वो पॉइंटेड था। पॉइंटेड मतलब एक ऐसी चीज़ जो नुकीली है, जो हमारे हाथों को छूने में बिल्कुल एक पॉइंट की तरह फील हो। Flat at the other end, और इस चीज़ का जो दूसरा वाला सिरा था, एंड था, वो एकदम फ्लैट था, सपाट था, जिसे हम अपनी उंगलियों को घिस सकते हैं। But round like a pipe, और उसकी बॉडी कैसी थी? बिल्कुल किसी पाइप की तरह राउंड थी जिस पर हम अपनी उंगलियों को फेर सकते थे। Guess what is its name? ये कौन सी चीज़ थी? Team A says it is a pencil. क्या आपको भी यही लगता है? Do you also think so? So yes, we also think so. एक पेंसिल का एक तरफ का हिस्सा पॉइंटेड होता है और दूसरा हिस्सा फ्लैट होता है। Now you think of a different answer. Pencil के अलावा क्या कोई और चीज़ भी ऐसा है जिसे हम अपना आंसर बना सकते हैं? क्या कोई और ऐसी चीज़ है जो सामने से पॉइंटेड हो और पीछे से फ्लैट हो और उसकी बॉडी जो होगी वो एकदम पाइप की तरह रोल रोल हो सकती है? अंकल मीकू ने बच्चों से क्वेश्चन पूछा, तो इसका आंसर हो सकता है हाँ, इसका आंसर हो सकता है पेन।
पेन भी ऐसा होता है जिसका जो निब है, जिससे हम लिखते हैं, वो एक तरफ से पॉइंटेड होती है और पेन का दूसरा वाला हिस्सा फ्लैट होता है जिस पे हम अपनी उंगलियों को घिस सकते हैं। और पेन की जो बॉडी होती है वो भी एकदम पाइप की तरह गोल गोल होती है। अब टीम ए की बारी थी। Now it is the turn of team A to touch and guess. Team A में से एक बच्चे ने अपना हाथ बैग में डाला और उसके अंदर से एक सामान को छू कर उसके बारे में बताया। राउंड ऑल राउंड, हर तरफ से मुझे गोल गोल ही नजर आ रहा है। Round all round, has no corners, इसका कोई भी कोना हो, ऐसा कोना मुझे बिल्कुल भी छूने को नहीं मिल रहा है। I can roll it in my hands, और मैं इस राउंड राउंड चीज़ को अपने हाथों में रोल रोल कर सकता हूँ, यानी कि गोल गोल घुमा सकता हूँ। गेस व्हाट इज इट, क्या आप बता सकते हैं इस बच्चे ने अपने हाथ में क्या पकड़ा था? तो एक ऐसी चीज़ जो गोल है, राउंड है, जिसका कोई भी कॉर्नर या कोना नहीं है और जो हमारे हाथ में रोल हो सकता है, लुढ़क सकती है। That can be only a ball. अब बारी थी टीम बी की। It was the turn of team B to feel and guess. और इसी तरीके से ये गेम चलता ही रहा। क्यों ना आप भी अपने पेरेंट्स के साथ इस गेम को खेलें और मज़े लें। Now you also play this game in teams.
Now I will take out few things from my bag और वो छूने में कैसा है वो मैं आपको बताऊंगी and you have to tell me कि वो क्या सामान है। The first thing I have got is a round thing. This is round thing. It has no corners but it is flat. ये चपटा है। ये क्या चीज़ है? ये एक प्लेट है। This is round and round. It has no corners and it is flat also. ये चपटा है। इसके बाद मेरे बैग में जो दूसरी वाली चीज़ है वो लंबी चीज़ है। It is long, लेकिन इसके कॉर्नर्स भी हैं। It has many corners and it has many flat surface also. I can open it also. What is this? This is a pencil box. The pencil box is long. It has corners. Pencil box में कितने कॉर्नर हैं? 1, 2, 3 and 4 और नीचे 5, 6, 7 and 8. और इसके फ्लैट साइड्स भी हैं जहाँ पे मैं अपने हाथों को रगड़ सकती हूँ, वो है फ्लैट साइड्स। कितने फ्लैट साइड्स हैं? सामने से काउंट करते हैं। This is 1, this is 2, this is 3, this is 4, this is 5 और नीचे this is 6. 6 flat sides हैं इसके।
और मैं इसे ओपन भी कर सकती हूँ। उसके बाद मुझे बैग के अंदर जो सामान मिला वो भी लंबी चीज़ है। That is also long and it also has corners. It has flat sides also. लेकिन मैं इसे खोल नहीं सकती। I can not open it. Let us see what is it. This is a scale. The scale is flat. Scale चपटा है, स्केल लॉन्ग है। उसके कितने कॉर्नर्स हैं? 1, 2, 3 एंड 4 कॉर्नर्स। इसके साइड्स भी हैं, ऊपर एक साइड और नीचे दूसरा वाला साइड, लेकिन मैं इसे ओपन नहीं कर सकती। उसके बाद मेरे बैग में जो है वो छूने में कुछ पेपर जैसा लग रहा है। This is a paper kind of thing. It feels like a box. इसके कॉर्नर्स भी हैं, इसके फ्लैट साइड्स भी हैं और फ्लैट साइड्स जहाँ पे आके जॉइन हो रहे हैं वहाँ पे एक लाइन जैसा नज़र आ रहा है, लेकिन मैं इसे ओपन नहीं कर सकती। Can you tell me what is this? This is a dice. Dice के फ्लैट साइड्स हैं, डाइस के कॉर्नर्स भी हैं, लेकिन डाइस लॉन्ग नहीं है। ये चारों तरफ से सेम है because this is made of a square. Dice के कितने कॉर्नर्स हैं? 1, 2, 3 एंड 4 और नीचे 5, 6, 7 एंड 8। डाइस के कितने साइड्स हैं? साइड से गिनते हैं। 1, 2, 3 एंड 4, ये ऊपर 5, नीचे 6 साइड्स हैं। What is the next thing in my bag? I have got a round round thing again. It has no corners. It can roll into my hands. But it is not a ball, क्योंकि मैं इसके बीच में से हाथ डाल के निकाल सकती हूँ। I can put my hands inside it. What is this? This is a sellotape. Sellotape is round and round. It has no corners. It can roll into my hands and I can put my hands through it. Let us see the next thing in my bag. It is again a long thing और इसके दोनों साइड्स फ्लैट हैं। एक साइड थोड़ा बड़ा है, एक साइड थोड़ा छोटा है और इसका बॉडी भी पूरा पाइप की तरह गोल गोल है। Can you tell me what is this? This is a bottle. Bottle roll हो सकता है। It has flat at both of its side. एक साइड थोड़ा बड़ा है, दूसरा वाला साइड थोड़ा छोटा है और इसकी जो बॉडी है वो बिल्कुल पाइप जैसी है।
Next there is another fun game for you, How Strong is a Post Card. You have to take a post card और अगर आपको पोस्ट कार्ड नहीं मिला तो आप चार्ट पेपर में से एक छोटा सा कॉर्नर कट करके भी इस एक्टिविटी को कर सकते हैं। From one corner
तो आपको क्या करना है, you have to hold the post card from one corner और उसके बाद आपको अपना कोई भी बुक, मैथ मैजिक का बुक ही पोस्ट कार्ड के ऊपर रखने की कोशिश कीजिए। If you keep a book on the post card you will see that it can not hold the book. Book नीचे गिर जाएगी, पोस्ट कार्ड बुक के भार को नहीं संभाल पाएगा। Now try this. आप पोस्ट कार्ड को रोल कीजिए just like a pipe. Side से साइड तक उसे रोल कीजिए और फिर सेलो टेप से उसे लगा लीजिए। Now try this. Roll the post card to make a pipe. Post card को साइड से साइड तक मोड़ के उसे सेलो टेप से लगा लीजिए। उस तरीके से आपको एक ऐसा पाइप मिल जाएगा। अब आपने ये जो पाइप बनाया है, इसी पाइप के ऊपर अपने कुछ नोटबुक्स रख के देखिए। Does the post card hold it? आप सबसे पहले अपने नोटबुक्स को रख के देखिए कि ये पाइप कितने नोटबुक्स को होल्ड कर पाएगा। तो आप देखेंगे कि ये पाइप सच्ची में बहुत सारे नोटबुक्स को होल्ड कर पाता है। See how many books can it hold. तो ये एक्टिविटी भी आप अपने आप कीजिए और मुझे भी कमेंट करके बताइए कि आपके पोस्ट कार्ड पाइप के ऊपर कितने सारे बुक्स आप जमा कर पाए। And then in your text book page number 4 यही वाला गेम चलता रहा। Hurry up, be quick. Children are sitting in a circle in a class. They are clapping, singing and playing this game. A bat is long, a ball is round. A bottle is long, a cap is round. Look around, look around. Now you also play this game in your class. Name two things. One is long and one is round. तो आपने भी अपने घर के आसपास कौन-कौन सी लंबी लंबी चीज़ें देखी है उसकी एक लिस्ट बनाइए और कौन-कौन सी गोल गोल चीज़ें देखी है उसकी भी एक लिस्ट बनाइए। तो यहीं पे हम अपना वीडियो ख़त्म करते हैं। आगे का जो चैप्टर है आपका, that is what rolls and what slides, हम पार्ट 2 वीडियो में पढ़ेंगे और इसी तरह मैं आपको एक्टिविटी भी करके दिखाऊंगी कि कौन सी चीज़ रोल होती है यानी कि गोल गोल घूम सकती है और कौन सी चीज़ स्लाइड होती है यानी कि ऊपर से नीचे तक या फिर साइड से साइड तक खिसक सकती है। तो मिलेंगे हम बहुत ही जल्दी हमारे पार्ट 2 वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you and bye bye.
Thanks for watching and do like, share, subscribe our channel Mint Talk India for more upcoming videos. Thanks for watching and do like, share, subscribe our channel Mint Talk India for more upcoming videos.